26 जुलाई है और आज का दिन बहुत खास है। आज कारगिल विजय दिवस है। 21 साल पहले आज के ही दिन कारगिल के युद्ध में हमारी सेना ने भारत की जीत का जंडा फैर हाया था। साथियों कारगिल का युद्ध जिन परिस्तित्यों में हुआ था वो भारत कभी नहीं भूल सकता। पाकिस्तान ने बड़े-बड़े मन्सुवे पालकर भारत की भूमी हत्याने और अपने यहां चल रहे आंत्रिक कलह से द्यान भठकाने को लेकर दूसाहस किया था। भारत तब पाकिस्तान से अच्छे समन्तों के लिए प्रयास रथ था। लेकिन कहां जाता है ना बैरू अकारन सब काहूं सो जो करहित अनहित ताहूं सो यानि दुस्ठ का स्वभाव ही होता है हर किसी से बिना वजह दुश्मनी करना। ऐसे स्वभाव के लोग जो हीद करता है उसका भी नुकसान ही सोचते हैं। इसलिए भारत की मित्रता के जवाब में पाकिस्तान द्वारा पीट में छुरा धौपने की कोशिश हुई थी। लेकिन उसके बाद भारत की वी सेना ने जो पराक्रम दिखाया। भारत ने अपनी जो ताकत दिखाई उसे पूरी दुनिया ने देखा। आप कलपना कर सकते हैं। उँचे पहड़ों पर बैठा हुआ दुश्मन और नीचे से लड़ रही हमारी सेना ये। हमारे वीर जवान लेकिन जीत पहड की उचाई की नहीं भारत की सेनाओं के उँचे होंसले और सच्ची विर्ता की हुई। साथियों उच समय मुझे भी करगिल जाने और हमारे जवानों की वीरता के दर्शन का सोभागे मिला। वो दिन मेरे जीवन के सबसे अनमोल ख्षणों में से एक है। मैं देख रहा हूँ कि आज देश भर में लोग करगिल वीजे को याद कर रहे हैं। सोचल मीडिया पर एक हैश्टेग करेजिन करगिल के साथ लोग अपने वीरों को नमन कर रहे हैं। जो शहीद हुए हैं उन्हें सरद्धांजली दे रहे हैं। मैं आज सभी देशवासियों की तरफ से हमारे इन वीर जवानों के साथ साथ उन वीर माताओं को भी नमन करता हूँ। जिन्होंने मा भारती के सच्चे सपुताओं को जन्म दिया। मेरा देश के नवजवानों से आग्रह है कि आज दिन भर कारगिल विजे से जुड़े हमारे जाबाजों की कहानियां वीर माताओं के त्याग के बारे में एक दूसरे को बताएं, शेर करें। मैं साथ हुआ आपसे एक आग्रह करता हूँ आज। एक वेबसाइट है www.galantryawards.gov.in आप उसको जरूर विजिट करें। वहाँ आपको हमारे वीर पराक्रम योद्धाओं के बारे में उनके पराक्रम के बारे में बहुत सारी जानकारिया प्राप्त होगी। और वो जानकारिया जब आप अपने साथियों के साथ चर्चा करेंगे उनके लिए भी प्रेणा का कारण बनेगी। आप जरूर इस वेबसाइट को विजिट कीजिए और मैं तो कहूँगा बार-बार कीजिए। साथियों कारगील यूद्ध के समय अटल जी ने लाल किले से जो कहा था वो आज भी हम सभी के लिए बहुत प्रासंगीक है। हटल जी ने तब देश को गांधी जी के एक मंत्र की याद दिलाई थी। बात्मा गांधी का मंत्र था कि यदि किसी को कभी कोई दुविदा हो कि उसे क्या करना क्या न करना तो उसे भारत के सबसे गरीब और असहाय व्यक्ति के बारे में सोचना चाहिए। उसे ये सोचना चाहिए कि जो वो करने जा रहा है उससे उस व्यक्ति की भलाई होगी या नहीं होगी। गांधी जी के इस विचार से आगे बढ़कर अटल जी ने कहा था कि करगिल युद्ध ने हमें एक दूसरा मंत्र दिया है। ये मंत्र था कोई महत्वपूर्ण निर्णे लेने से पहले हम ये सोचें कि क्या हमारा ये कदम उस सैनिक के सम्मान के अनुरूप है जिसने उन दुर्गम पाहडियों में अपने प्राणों की आहूति दी थी। आईए अटल जी की आवाज में ही उनकी इस भावना को हम सुने, समझे और समय की मांग है कि उसे स्विकार करे। हम सभी को याद है कि कांदी जी ने हमें एक मंत्र दिया था। उन्होंने कहा था कि यह कोई जीविदा हो कि तुम्हें क्या करना एं तो तुम भारत के उससे असहाय व्यक्ति के बारे में तोचो और स्वेम से पूछो कि क्या तुम जो करने जा रहे हैं उस से उस वक्ति की भलाई होगी कारगल ने हमें दूसरा मंत्र दिया है कोई महत्वपूर्ले लेने से पहले हम ये सोचें कि क्या हमारा ये कदम उस सेनिक के सम्मान के अनुरूप है जिसने उन दुर्गम पहाड़ियों में अपने प्राणों की आहुती दी थी साथियों युद्ध की परिस्थिति में हम जो बात कहते हैं करते हैं उसका सीमा पर डटे सैनिक के मनोबल पर उसके परिवार के मनोबल पर बहुत गहरा असर पढ़ता है ये बात हमें कभी भूलनी नहीं चाहिए और इसलिए हमारा आचार हमारा वेहवार हमारी वानी हमारे बयान हमारी मर्यादा हमारे लक्ष सभी कसोटी में ये जरूर रहना चाहिए कि हम जो कर रहे हैं कह रहे हैं उससे शैनिकों का मनोबल बढ़े उनका सम्मान बढ़े राश्ट सर्वोपरी का मंत्र लिए एकता के सुत्र में बंदे देश्वासी हमारे शैनिकों की ताकत को कई हजार गुना बढ़ा देते हैं हमारी यहां तो कहा गया ने संगे शक्ति कलो यूगे कभी-कभी हम इस बात को समझे बिना सोशल मीडिया पर ऐसी चीजों को बढ़ावा दे देते हैं जो हमारे देश का बहुत नुक्षान करती है कभी-कभी जिग्यासा बहुत फौरवड करते रहते हैं पता है गलत है यह करते रहते हैं आजकल यूद्ध केवल सिमाव पर ही नहीं लड़े जाते हैं देश में भी कई मोर्चों पर एक साथ लड़ा जाता है और हर एक देशवासी को उसमें अपनी भूमी का तै करनी होती है हमें भी अपनी भूमी का देश की सीमा पर दूरगम परिस्तितियों में लड़ रहे सैनिकों को याद करते हुए तै करनी होगी मेरे प्यारे देशवासीों पिछले कुछ महेनों से पूरे देश ने एक जूट होकर जिस तरह कोरोना से मुकाबला किया है उसने अनेक आशंकाओं को गलत साबित कर दिया है आज हमारे देश में रीकवरी रेट अन्य देशों के मुकाबले बहतर है साथ ही हमारे देश में कोरोना से मुर्त्यु दर्भी दुनिया के जाधातर देशों से काफी कम है निश्चित रुप से एक भी व्यक्ति को खोना दुखत है लेकिन भारत अपने लाखों देश वाच्चों का जीवन बचाने में सफल भी रहा है लेकिन साथियों कोरोना का खत्रा टला नहीं है कई स्थानों पर यह तेजी से फैल रहा है हमें बहुत ही जादा सतरक रहने की जरूरत है हमें यह इध्यान रखना है कि कोरोना अब भी उतना ही घातक है जितना शुरू में था इसलिए हमें पूरी सावधानी बरतनी है चहरे पर मास्क लगाना या गमछे का उप्योग करना दोगज की दुरी लगातार हाथ धोना कहीं पर भी थूंकना नहीं साफ सफाई का पूरा ध्यान रखना यही हमारे हत्यार है जो हमें कोरोना से बचा सकते हैं कभी-कभी हमें मास्क से तकलीफ होती है और मन करता है कि चहरे पर से मास्क हटा दे बाचित करना शुरू करते हैं जब मास्क की जरुरत होती है जादा उसी समय मास्क हटा देते हैं ऐसे समय मैं आप से आगर करूंगा जब भी आपको मास्क के कारण परेशानी फिल होती हो मन करता हो उतार देना है तो पल भर के लिए उन डॉक्टर्स का स्मरण केजिए उन आपको भी लगेगा कि हमें एक नागरिक के नाते इसमें जराबी कोता ही नबरत नहीं है न किसी को बरतने देनी है एक तरब हमें करोना के खिलाब लड़ाई को पूरी सजक्ता और सतर्क्ता के साथ लड़ना है तो दूसरी ओर कठोर महनत से व्यवसाय, नोकरी, पढ़ाई जो भी कर्तवे हम निभाते हैं उसमें गति लानी है उसको भी नई उन्चाई पर ले जाना है साथियों कोरोना काल में तो हमारे ग्रामिन ख्षेत्रों ने पूरे देश को दिशा दिखाई है गावों से स्थानिय नागरिकों के ग्राम पंचायतों के अनेक अच्छे प्रयास लगाता सामने आ रहे हैं जम्मू में एक ग्राम त्रेवा ग्राम पंचायत है वहाँ की सरपंच है बलबीर कौर जी, मुझे बताया गया कि बलबीर कौर जी ने अपनी पंचायत में 30 बेड का एक कौरंटाइन सेंटर बनवाया, पंचायत आने वाले रास्तों पर पानी की भवस्ता की, लोगों को हाथ दोने में कोई दिक्कत न हो, इसका इंतजाम करवाय इतना ही नहीं, ये बलबीर कौर जी खुद अपने कंदे पर स्प्रेपम टांक कर, वॉलेंटेर्स के साथ मिलकर, पूरी पंचायत में आसपार के शित्र में सैनिटाइजेशन का काम भी करती है ऐसी ही एक और कश्मीरी महला सरपंच है गांदरवल के चोंटली वार की जैतुना बेगम, जैतुना बेगम जी ने तै किया कि उनकी पंचायत कौरोना के खिलाब जंग लड़ेगी और कमाय के लिए अउसर भी पैदा करेगी उन्होंने पूरे इलाके में फ्री मास्क बाटे, फ्री राशन बाटा, साथ ही उन्होंने लोगों को फसलों के बीच और सेव के पौधे भी दिये ताकि लोगों को खेती में, बागवानी में दिक्कत ना आए साथियों, कश्मीर से एक और प्रेयर घटना है, यहां अनंतनाग में मिंस्पल प्रसिडेंट है स्रीमान महमद इकबाल, उन्हें अपने इलाके में सैनिटाइजेशन के लिए स्प्रेयर की जरूत थी, उन्होंने जानकारी जुटाई, तो पता चला कि मशीन दूसरे सहर से लानी पड़ेगी, और किमत भी होगी छे लाक रुपी है, तो स्रीमान इकबाल जी ने खुद ही प्रयास करके अपने आप स्प्रेयर मशीन बना ली, और वो भी केवल पचास हजार रुपिये में, ऐसे कितने ही और उदारा हैं, पुरे देश में, कौने कौने में, ऐसी कई प्रेयर घटनाएं, रोज सामने आती हैं, ये सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं, चुनोती आई, लेकिन लोगों ने उतनी ही ताकत से उसका सामना भी किया, मेरे प्यारे देशवासियों, सही एप्रोच से, सकारादमक एप्रोच से, हमेशा आपदा को अउसर में, विपत्ति को विकास में, बदलने में बहुत मदद मिलती हैं, अब ही हम कोरोना के समय भी देख रहे हैं, कि कैसे हमारे देश के युवाओं, महलाओं ने अपने टालेंट और स्कील के दम पर कुछ नए प्रयोक शुरू किया हैं, विहार में कई वुमेन सेल्फ हेल्प गुरूप्स ने मदुवनी पेंटिंग वाले मास बनाना शुरू क और देखते ही देखते यह खुब पपलिर हो गया है, यह मदुवनी मास एक तरह से अपनी परंपरा का प्रचार्तों करते ही हैं, लोगों को स्वास्त के साथ रोजगारी भी दे रहे हैं, आप जानते ही हैं, नौर्थ इस्ट में बैंबु यानि बांस कितनी बड़ी बांत लिगरों ने हाई क्वालिटी की पानी की बोतल और टिफिन बॉक्स बनाना शुरू किया है, बांबु से आप अगर इनकी क्वालिटी देखेंगे, तो भरोसा नहीं होगा कि बांस की बोतले भी इतनी शांदार हो सकती हैं, और फिर ये बोतले इको फ्रेंडली भी हैं, इन इसे इन में औस दिये गून भी आते हैं, छोटे-छोटे स्थानिय प्रोडक्ट से कैसे बड़ी सफलता मिलती है, इसका एक उधारन जार्खन से भी मिलता है, जार्खन के विशुनपूर में इन दिनों तिस से जादा समू मिल करके लेमन ग्रास की खेती कर रहे हैं, लेमन प्रास चार महिनों में तयार हो जाती है, और उसका तेल बाजार में अच्छे दामों में बिकता है, इसकी आजकल काफी मांग भी है, मैं देश के दो इलाकों के बारे में भी बात करना चाहता हूँ, दोनों ही एक दूसरे से सेंकडो किलोमेटर दूर है, और अपने अपने तरीके से भारत को आत्मनिर भर बनाने के लिए कुछ हटकर के काम कर रहे हैं, एक है लदाक और दूसरा है कच्छ, लेह और लदाक का नाम सामने आते ही, खुबसुरत वादियां और उचे उचे पहडों के द्रश्य हमारे सामने आ जाते हैं, ताजी हवा के जोंके मसूस हो ने लगते हैं, वहीं कच्छ का जिक्र होते ही, रेगिस्तान, दूर दूर तक रेगिस्तान, कहीं पैड पाउधा भी नजर ना आए, इस सब हमारे सामने आ जाता है, लदाक में एक विशिष्ट फल होता है, जिसका नाम चूली या एप्रिकोट यानि खुबानी है, ये अनौतियों से ये जूचता रहता है, इसकी कम से कम बरबादी हो, इसके लिए आजकाल एक नए इनोविशन का इस्तिमाल सुरू हुआ है, एक डूएल सिस्टिम है, जिसका नाम है सोलार एप्रिकोट ड्रायर एंड स्पेस हीटर, ये खुबानी और दुसरे अन्य फलों ये सबजियों को जरूरत के अनुसार सुखा सकता है, और वो भी हाईजेनिक तरीके से, पहले जब खुबानी को खेतों के पास सुखाते थे, तो इससे बरबादी तो होती ही थी, साथ ही दूल और बारिस के पानी की वजह से फलों की क्वालिटी भी प्रभावित होती थी, किसान ड्रेगन फुर्ट्स की खेती के लिए सरानिय प्रयास कर रहे हैं, बहुत से लोग जब सुनते हैं तो उना असर होता है, कच्छ और ड्रेगन फुर्ट्स, लेकिन महां आज कई किसान इस कार्य में जूटे हैं, फल की गुणवत्ता और कम जमिन में ज्यादा उत्पा कर नास्ते में इस्तमाल काफी बढ़ा है, कच्छ के किसानों का संकल्प है कि देश को ड्रेगन फुर्ट्स का आयात न करना पड़े हैं, यही तो आत्म दिर्भरता की बात है, साथियों, जब हम कुछ नया करने का सोचते हैं, इनोवेटिव सोचते हैं, तो ऐसे काम भी हो जाते हैं, जिनकी आम तोर पर कोई कलपना नहीं करता, जैसे कि बिहार के कुछ युवाओं को ही लीजिए, पहले सामान नोकरी करते थे, एक दिन उन्होंने ताय किया, कि वो मोती यहने पल्स की खेती करेंगे, उनके एक शेत्र में लोगों के इस बारे में बहुत पता नहीं था, लेकिन इन लोगों ने पहले सारी जानकारी जुटाई, जैपूर और भूमनेश्वर जाकर ट्रेनिंग ली और अपने गाउं में ही मोती की खेती शुरू कर दी, आज ये स्वयम तो इससे काफी कमाई करी रहे हैं, उन्होंने मुझफरपूर, बेगु सराय और पटना में, अन्य राज्यों से लोटे प्रवासी मदुरों को इसकी ट्रेनी देनी भी शुरू कर दी हैं, कितने ही लोगों के लिए इससे आत्म निरभरता के रास्ते खुल गए हैं, साथियों, अभी कुछ दिन बाद रक्षा बंधन का पावन पर्व आ रहा है, मैं इन द जिनों देख रहा हूं कि कई लोग और संस्ताएं इस बार रक्षा बंधन को अलग तरीके से मनाने का अभियान चला रहे हैं, कई लोग इसे वोकल्फ और लोकल से भी जोड रहे हैं, और बात भी सही है, हमारे पर्व, हमारे समाज के हैं, हमारे घर के पास ही किसी व्यक्ति का व्यापार बढ़े, उसका भी पर्व खुशाल हो, तब पर्व का आनन कुछ और ही हो जाता है, सभी देश वाईशों को रक्षा बंधन की बहुत बहुत शुब कामना है, साथियों, साथ अगस को नेशनल हेंडूम डे हैं, भारत का हेंडूम, हमारे हेंडिक्राप्ट, अपने आप में सैंक्डों वर्सों का गरों में इत्यास समेटे हुए हैं, हम सभी का प्रयास होना चाहिए, कि न सिर्फ भारती हेंडूम और हेंडिक्राप्ट का जादा से जादा उप्योग करें, बल्कि इसके बारे में हमें जादा से जादा लोगों को बताना भी भारत का हेंडूम और हेंडिक्राप कितना रीच है, इसमें कितनी विवीदता है, ये दुनिया जीतना जादा जानेगी, उतना ही हमारे लोकल कारिगरों और बुनकरों को लाप होगा साथियों, विशेशकर मेरे युवा साथियों, हमारा देश बदल रहा है, कैसे बदल रहा है, कितनी तेजी से बदल रहा है, कैसे कैसे क्षेत्रों में बदल रहा है एक सकारात्मक सोच के साथ अगर निगार डाले तो हम खुद अचंबित रह जाएंगे एक समय था जब खेल कुद से लेकर के अन्य सेक्टर्स में अधिकतर लोग या तो बड़े-बड़े शहरों से होते थे या बड़े-बड़े परिवार से या फिर नामी, गरामी, स्कूल यार कॉलेज से होते थे अब देश बदल रहा है गावों से, छोटे सहरों से, सामान ये परिवार से हमारे युवां आगे आ रहे हैं, सफलता के नए सिखर चूम रहे हैं ये लोग संकटों के बीच भी नए नए सपने संजोते हुए आगे बढ़ रहे हैं कुछ ऐसा ही हमें अभी हाली में जो बॉर्ड एक्जाम्स के रिजल्ट आए उसमें भी दिखता है आज मन की बात में हम कुछ ऐसे ही प्रतिवाशाली बेटे बेटियों से बात करते हैं ऐसी ही एक प्रतिवाशाली बेटी है कृतिका नांदल कृतिका जी हरियाना में पानी पत से हैं हलो कृतिका जी नमस्ते नमस्ते सर इतने अच्छे प्रणाम के लिए आपको बहुत बहुत बधाई धन्यवाद सर और आपको तो इन दिनों टेलीफोन लेते लेते भी आप ठक गई होगी इतने सारे लोगों के फोन आते होंगे जी सर और जो लोग बधाई देते हैं वो भी गर्म महसूस करते होंगे कि वो आपको जानते हैं आपको कैसा लग रहा है सर बहुत अच्छा लग रहा है पेरेंस को प्राउड फिल कराके वो खुद को भी इतना प्राउड फिल हो रहा है अच्छा ये बताईए कि आपके सबसे बड़ी प्रेयरना कौन है सर मेरी मम्मी है सबसे बड़ी प्रेयरना तो मेरी वा अच्छा आप मम्मी से क्या सीख रही है सर उन्होंने अपनी जिंदगी में इतनी मुश्किले देखे फिर भी वो इतनी बोल्ड और इतनी स्ट्रोंग है सर उन्हें देख देख के इतनी प्रेयरना मिलते कि मैं भी उनी की तरह बनू मा कितने पड़ी लिखी है सर बीय किये उन्होंने बिये किया हुआ है जी सर तो मा आपको सिखाती भी होगी जी सर सिखाती है दुनियादारी के बारे में हर बात बताती है तो डारती भी होगी जी सर डारती भी है आचा बेटा आप आगे क्या करना चाहती हैं सर हम डॉक्टर बनना चाहते हैं अरवा देखिए डॉक्टर बनना आसान काम नहीं है जी सर डिगिरी तो प्राप्त कर लेगी क्योंकि आप बड़ी तेजस भी हो बेटा लेकिन डॉक्टर का जीवन जो है वो समाज के लिए बहु करना पड़ता है कि प्रकार से 24 by 7 365 डेज्ट डॉक्टर की जिन्दगी लोगों की सेवा में लगी रहती है और खत्रा भी रहता है क्योंकि कभी पता नहीं आजकल के जिस्प्रकार की बिवारिया है तो डॉक्टर के सामने भी बहुत बड़ा संकट रहता है जी सर अजा कृत हरत ङाला तो खेल कट में पुरहिंदूसेतान के लिए हमेशा ही परेणा देने वाला प्रोट्सान देने वारा राज्य रहा है तो आप सभर वी कुछ कृफ्ट में भाग लेती है क्या कूछ फेल को पसंद आपको सलप 129 साथ मोचीं कितनी है यद्वारे रम प Yummy से हैं तर्व मेरी तरव से प्रणाम कहिए उन्होंने आपको इस प्रकार के योग्य बनाया आपके जीवन को बनाया आपके माता जी को प्रणाम और आपको बहुत-बहुत बढ़ाई बहुत-बहुत शुब कामना है धन्यवाद पर आएए अब हम चलते हैं केरला अरना कुलंब केर यृप्फर माताइड़ कर ब्रणाम इस करीवर किल थुँए प्रणाम पाटिश्वाद समुख ऑटिसिति आपके बमग्य घलियु वदुए है I have visited only Kerala and Tamil Nadu. Only Kerala and Tamil Nadu. Yes. So, would you like to visit Delhi? Yes, sir. Now I am applying to Delhi University for my higher studies. Wow. So, you are coming to Delhi? Yes, sir. Tell me, do you have any message for fellow students who will give board exams in future? Hard work and proper time utilization. So, perfect time management. Yes, sir. So, Vinayak, I would love to know your hobbies. First of all, badminton. Mm-hmm. And then training. Mm-hmm. So, are you active on social media? No, we are not allowed to use any electronic items or gadgets in the school. So, you are lucky. Yes, sir. Well, Vinayak, congratulations again and wish you all the best. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Thanks, sir. Thank you. आप पढ़ रहे थे तो उस्मान आपका पसंदिदा विशे क्या था mathematics अरे वाँ तो mathematics में क्या रूची रहती थी कैसे हुआ किस टीचर ने आपको प्रेडित किया जी हमारे एक सब्जेक्ट टीचर रजसर उन्होंने मुझे प्रेड़ दी और वह बहुत अच्छा पढ़ाते हैं और mathematics सुरू से ही मेरा अच्छा रहा है और काफी इंट्रेस्टिंग सब्जेक्ट भी तो जितना जादा करते हैं उतना जादे इंट्रेस्ट आता है तो कि बहुत सारे आपके दोस्तों को लगेगा जैसे आप जादूगर है क्योंकि कॉंप्यूटर की स्पीड से आप गिंती कर सकते हैं वेदिक मैतेमाटिक की बहुत सरल टेक्निक्स है और आजकल वो ओन्लाइन पर भी एवेलेब्ल होते हैं क्योंकि आपकी मैतेमाटिक में इंट्रेस्ट हैimar तो बहुत सी नहींने चीज़े भी आप दे सकते हैं जी सर्थ उस्मान आप खाली समय में क्या करते हैं खाली समय में सर कुछ पुछ नो कुछ लिखता रहता हूं मैं मुझे लिखने में बहुत इंट्रेस्ट आता है अरे वाह मतला आप मैंत्मेटिक में रूची लेते हैं लिट्रेश्र में भी रूची लेते हैं क्या लिखते हैं कभीता हैं लिखते हैं कुछ भी करन्ट अफेर से रिलेटेट कोई भी टॉपिक को हो उससे लिखता रहता हूं नहीं जानतारिया मिलती रहती हैं जैसे जी एस्टी चला था और हमारे नौट बंदीज सब चीज अरे वाँ कॉलेज की पढ़ाई करने के लिए अगे का क्या प्लान बना रहे हैं मेरा जीमेंस का फर्स्ट अटेम्ट फिलियर हो चुका है और अब मैं सेटेंबर के लिए सेकंड अब बैठूंगा मेरा मेन एम है कि मैं पहले आई-ई-टी से बेचलर डिग्री लूँ और उसके बाद सिविल सर्विसेस में जाओं और एक अच्छा आप टेक्नलोजी में भी रूचि लेते हैं इसलिए मैंने आई-टी किया है फर्स्ट टाइम बेच था आई-टी का अच्छा चलिए उश्मान मेरी तरफ से बहुत शूपकामनाएं हैं और आपका भाई शरारती हैं तो आपका समय भी अच्छा जाता होगा और निखते भी हैं देखे लिखने का फायदा यह होथा कि आपके विचार में शार्पने साती है बहुत-बहुत अच्छा फायदा होता है लिखने से तो बहुत-बहुत बदाई मेरी तरफ से थैंकि ज़हें और एक्दम से नीचिय साूथ में चले जाते हैं तमिलारु नामकल से बेटी कनिगा से बात करेंगे और कनिगा की बात तो बहुत इंस्पिरेशनल है कनिगा जी मन कम मन कम स्यर्व हाव और यू फिर्स्ट अप लुट लाग तो राइट शट्सेश थांक यू सर्ट वन एएट अप नमककल इस्टिंग कि अप टेंपल Yes, sir. Now I will also remember my interaction with you. Yes, sir. So, congratulations again. Thank you, sir. You would have worked very hard for exams. How was your experience while preparing? I was working hard from the start, so I didn't expect this result, but I have written well, so I will get a good result. What were your expectations? 485 or 486, like that I thought, sir. And now? 490. So, what is the reaction of your family members and your teachers? They were so happy and they were so proud, sir. Which one is your favorite subject? Mathematics. Oh, and what are your future plans? I am going to become a doctor, if possible, in AFMC, sir. And your family members are also in a medical profession or somewhere else? Oh, sir. My father is a driver, but my sister is studying MBBS, sir. Aroha. So, first of all, I will do the pranam to your father, who is taking a lot of care of your sister and yourself. It's a great service he is doing. Yes, sir. And it's an inspiration for all. Yes, sir. So, my congratulations to you, your sister and your father and your family. Thank you, sir. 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 Thank you. Thank you, sir. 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 Thank you, sir.